शूलेस का क्या आर्थ होता है यह आज की इस वीडियो में सीख लेती हैं शूलेस का आर्थ होता है शू के बिना यानि कि जूतों के बिना या जिसके पाउं में जूते ना हो उसे हम शूलेस कहते हैं यानिके adjective के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता है और इसका आर्थ होता है नंगे पैर वाला, नंगे पाउं या बिना जूतों का या बिना जूतों के यानि कि जिसने जूते नहीं पहने हूँ या जिसके पाउं में जूते नहीं हूँ या जो बिना जूतों वाला हूँ उसे हम shoeless कहते हैं अब आप ऐसी ही किसी भी word का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतु बकवास के सीधा उस word का मतलब समझ पाएंगे तो ऐसी ही वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें